आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। Download now.
Our question is the electrostatic force of attraction between the metallic ions and free electrons is called. तो क्वेश्चन में बोला है कि जो metallic आयन है और फ्री इलेक्ट्रॉन है उनके बीच में जो इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होता है उसको क्या बोलते हैं? तो उसको बोलते हैं metallic बॉन्ड। ठीक है, अब metallic बॉन्ड के बारे में हम पढ़ते हैं। Metallic बॉन्ड है वो मेडअप होता है सिमिलर एटम से। तो सिमिलर एटम जैसे कि कोई भी एक एटम ले लेते हैं अपन, कोई भी एक एटम है जिसके सेंटर में प्रोटॉन एंड न्यूट्रॉन होते हैं, तो उसका जो न्यूक्लियस में ओवरऑल पॉजिटिव चार्ज होता है और उसके जो सेल्स होते हैं उसमें इलेक्ट्रॉन सराउंडेड, इलेक्ट्रॉन सराउंडेड होते हैं जहाँ पर इलेक्ट्रॉन इसके चारों ओर चक्कर लगाते हैं। ठीक है, अब मेटल्स के केस में जो वैलेंस इलेक्ट्रॉन है, मेटल्स के केस में जो वैलेंस इलेक्ट्रॉन है वो मोर होते हैं, वैलेंस इलेक्ट्रॉन मोर होते हैं और उनके बीच में जो ये इलेक्ट्रॉन है और ये <clears throat> एटम है उनके बीच में जो अट्रैक्शन है वो थोड़ा कम होता है। तो हमने यहाँ पर बहुत सारे एटम बना दिए और उनका जो इलेक्ट्रॉन है ये प्रेजेंट है, ये अलग एक ही मेटल के डिफरेंट एटम्स हैं और ये इलेक्ट्रॉन्स है। ठीक है, डिफरेंट एटम्स और डिफरेंट एटम्स के इलेक्ट्रॉन्स ये है। अब जो न्यूक्लियस है और ये इलेक्ट्रॉन है इनके बीच में जो अट्रैक्शन फोर्स होगा, अब इन्हीं को हम metallic बॉन्ड बोलते हैं। ठीक है, फिर से मैं बोल रही हूँ कि क्योंकि ये जो लूजली बाउंडेड होते हैं ना, अब मेटल्स के अंदर जो इलेक्ट्रॉन है वो फ्री पड़े रहते हैं, कोई ऐसा थोड़ी ना कोई भी बाउंडेड है, पर इन जो न्यूक्लियस है और इलेक्ट्रॉन है उनके बीच में कोई एक अट्रैक्शन होता है, उस अट्रैक्शन फोर्स को हमने नाम दिया metallic बॉन्ड। Metallic bond.
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।